हाई दोस्तो टीफोर चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप किस तरह से नेटफ्लिक्स पे एक अकाउंट बना सकते हैं और उसमें आप निव रिलीज पिक्चर और हॉलिवड पिक्चर भी आप उसमें देख सकते हैं तो चलिए नेटफ्लिक्स पे अकाउंट क्रियेट करते हैं और उसमें एक महिने का फ्री सब्सक्रिप्चर में मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से उसमें लेते हैं तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्रॉजर ओपिन करना है अगर चाहिए तो चलिए प्रॉजर में ओपिन कर लेता हूं और इसमें आपको कैसे कैसे अपलाई करना है तो सबसे पहले इसमें यहां पर आपको दिखाए दे रहा होगा यहां पे आपको लिख लेना है www.netflix.com तो netflix.com लिखने के बाद आपको सिंपली सर्च कर लेना है तो जै यहां पर नीचे watch free for 30 days यानि 30 दिन के लिए आपको फिरी में दिया जाएगा तो यहां पर आपको क्लिक कर लेना है और अगर आप इसको चाहे तो कई भी आप कैंसल कर सकते हैं इसमें आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है तो चलिए फिरी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं अब यहां पर आपको दो तरीके से अकाउंट क्रेट कर सकते हैं नेटफिक्स में फरस्ट यह मेथड है कि आप मोबाइल नंबर के थुरू आप अकाउंट क्रेट कर सकते हैं और सेकेंड मेथड यह है कि आप एमेल आड्रेस या गूगल आ फोन नमबर के वपल क्लिक करेंगे यहां पर जो फोन नमबर यहांपर आपको क्लिक करने के बाद आपको यहां पर श treatments के देख सकते ह לפ फोन नमबर और नीचे sidewalk का प्रोपयर ओप्शन की दे चाहिए iron हमन्ठाश्ण बीजिंस पने धच雅ब मैं कहन द्च करना है तो यहाँ पे आपको country select करना है यह देखे जहाँ पे मैं रेट वाला घुमा रहा हूँ यहाँ पे आपको country select करने ना है और नीचे में password strong सा password आप 6 नमबर का यह फिर 8 नमबर का बना दे नमबर और लेटर मिक्स करके यहाँ पे आप अपना password create कर ले तो चलिए यहाँ पे फट फट मैं अपना password भी डाल लेता हूं तो चलिए पासवर्ड होगर डालने के बाद आपको नीचे एक option दिखा देता होगा continue का option यहाँ पे continue के उपर आपको क्लिक करना है उपर जैसे कि आप देख सकते enjoy your first month it is a free आप फिरी फिरी में यूज कर सकते है नेट्फिक्स यह देखिए यहाँ पर यहाँ पर enjoy your first month it is free अब आपको simply continue के उपर क्लिक कर देना है तो चलिए continue के उपर मैं क्लिक कर लेता हूं जैसी continue के उपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको set your payment method पतलब आपको payment method के लिए आपको setting करने के लिए बोला जा रहा है तो अगर आप चाहें तो यह payment method अगर आप डाल देंगे अभी तो आप बाद में इसको cancel भी कर सकते हैं free trial के अंदर भी आप इसको cancel कर सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर तो आप अपना debit card यह credit card का number यहाँ पर डाल देना है जब से पहले फर्स्ट नेम डाल देना है और यहाँ पर लास्ट नेम डाल ना है और अधी एक्सपारे डेट डाल देना है उसके बाद आपको CVV नमबर यानि की security code यहाँ पर डाल देना है उसके वादब जैसे कि यहाँ तो इसमें कोई घबराने की ज़रूरत नहीं आप जब मन चाहे आप इसको कैंसल कर सकते हैं ज़रूरी रहे हैं कि अगर आपने कार्ड नम्पर डाल दिया है तो आपके पैसे डिडेक्ट हो जाए गया है 100% यह कोई जरूरी नहीं है आप जब मंद तब सीको जो कर सकते हैं तो दोस्तो इसके बाद आपको अगont के समय को पर किलिक करना है तो अगैन कर आ सी एक आपकोард फरμडे करना हुआ सकते के पर छेमक्न नहीं है